नमस्कार मित्रानो आज त्या सेशन मदे आपन एक इम्पोर्टन्ट थेरम स्टेडी करना रहे जच नाव है रोल्स थेरम आनी लाइग्राइंस मीन वैल्यू थेरम यहला मनते आपन लम्विटी यहला आपन रोल्स थेरम ला कही बूक्स मुझे रोल्स लेमा आसपन नाव है लाइग्राइंस मीन वैल्यू थेरम मनझे सा लमविटी थेरम आपन लम्विटी थेरम आपन मुझत है तो आज डिटेर्स इस सेशन में हम जान करें लिने वाले और आपके मार्क्स जोए तीन मार्क्स कंफर्म होने वाले हैं बोर्ड पॉइंट आफ यू स्टेट बोर्ड सेशन देखने का है तो आपके आज के तीन मार्क्स जोए वो कंफर्म हो जाएगे तो डेफिनेटली फूब लाइग्राइंस मीनस वैल्यू थेरम रोल्स थेरम और यहां पर दिखाई दिया होगा कि दो थेरम मैंने यहां पर लिखा है क्यों लिखा है कि कंपेरिजन आपको सिंपल लगेगा इसलिए मैंने लेका है एक्चिली दर टू थेरम सार्थी डिफ्रन लेकिन अगर कंपेरिजन से हम स्टेडी करेंगे तो डेफिनेटली आपको पूरा कंसेप्ट आपके क्लियर हो जाएगा ऐसा मुझे लग रहे है तो तो थेरम रोल्स थेरम और यहां पहल रियल वाल्यूट थेरम यहां थेरम रहे तो यह संसर्था थेरम यह जो थेरम रहे हैं तो यह संचिन एक्टिशन थेर्वागे विपगा इंग दिर्वागे क्याम रहे नहीं आपने मैंने वह रेड किया है लेकिन कुछ समझ में आया है नहीं आया है मुझे पता नहीं लेकिन कुछ तो यहाँ पे continuous difference labor और कुछ तो equal to IC conditions आपको first reading में समझ में आएगी तो अभी मैं थोड़ा details में समझा के दूँगा यह तो f of x क्या एक real value function है लेकिन यहाँ पे आपको तीन condition important है कितने condition important है तीन condition important है तो तीन condition कौन कौन से एक है continuous दुसरा है differentiation और थर्ड है equal continuous differentiation equal continuous differentiation equal continuous differentiation equal तीन condition हम rolls theorem में verify कर दे है पहली condition है आपका f of x continuous रहना चाहिए लेकिन continuous काहँ पे it is very important here this is the close interval it is not the open interval this is the close interval तो वो close interval में continuous है continuous है मतलब क्या है अब मैं function draw कर सकता हूँ a से लेके b तक a भी उसमें include होगा b भी include होगा that is a close interval तो आपका function जब y is equal to f of x एक continuous है from a to b लेकिन close interval में के मतलब a b यहां बे include होगा d b include होगा उसके बाद second condition के है आपका जो function है continuous है मतलब differentiable रहे ग़ए हमें पता है relation between continuous and differentiation तो यहां पर continuous है मतलब differentiable रहेगा लेकिन वो differentiation कहां पर open interval में 이번ation कहां पर open interval में on a to do were then third condition is about अगर यहाँ पर continuous है from close interval फिर depressible है open interval में तो यहाँ पर और एक third condition आपको verify करने का है that is यह तो पता हो गया मुझे यहाँ से बी तो पता हो गया यहाँ से तो f of a equal to f of b अगर यह condition आती है तो क्या होगा आपके पास f dash c equal to 0 एक condition मिल दे और c एक constant रहेगा और वो c क्या रहेगा c belongs to a to b मतलब c a to b में कोई तो एक constant रहेगा in that constant we are getting the condition f dash c equal to 0 f dash c equal to 0 मतलब क्या है the rolls theorem क्या बता रहा है if y is equal to f of x is the real valued function of the real variables such that f of x continuous है कहां पर close interval a to b में और वो difference है भी कहां पर open interval a to b में then f of e equal to f of b फिर मुझे third condition मिल रहे तो third condition मिलने के बाद मैं अभी ये इस rolls theorem से मैं define कर सकता हू such that एक constant रहेगा कहां पर रहेगा in between a to b c belongs to the a to b such that f dash c equal to 0 अभी देखो आप f dash c find कर रहेगा मतलब f dash x मुझे find करना पड़ेगा first फिर x की जग़ा value मुझे c put up करनेगा मतलब that is nothing but what that is nothing but what it is the slope of tangent this is the slope of tangent इसको बोलेंगे हम slope of tangent तो ये slope of tangent वो क्या equal कर पाएगा it is equal to the 0 ये rolls theorem satisfied कर रहा है ये rolls theorem बता रहा है में अभी मैं थोड़ा geometry explain करता हूं इसकी यहां पर function define करता हूं यहां पर x और y that is in xy axis यहां पर क्या बोल रहा है it is a continuous function suppose continuous मतलब यहां से मैंने start किया यहां से पी किया तो ऐसा कुछ आपको function मिलेगा तो a जो a value क्या रहेगी a और a value क्या रहेगी b मतलब यह continuous function है यहां पर कुछ break दिखाई दे रहा है के मुझे नहीं it is continuous function a भी include हो रहा है वहां पर b भी include हो रहा है such that this is what y is equal to f of x यह तो continuous है मतलब पहली condition है in the close interval a to b उसके बाद यह difference a कहां पर starting from a हो रहा लेकिन exactly at a equal to n a होगा exactly at b equal to n a होगा तो यहां पर intermediate between that the function is the differentiable then f of a equal to f of b अगर इसकी value मतलब यह value और यह value अगर same आती है y is equal to f of a तो y axis की उपर आएगा अगर यह value अगर same आती है तो हम बता सकते है कि वहाँ पर एक variable रहेगा एक constant रहेगा c कहां पर रहेगा हो in between a to b such that इसका अगर मैंने tangent draw किया तो यह equalize हो जाएगा योगि f dash c मतलब क्या slope है तो यहां से आगर slope मैंने find किया तो वहाँ पर आपको f dash c equal to 0 एक condition मिल जाएगी तो rolls theorem satisfied होने के लिए मुझे तीन condition चाहिए पहला एक आपका function continuous होना चाहिए in between close interval a to b उसके बाद वो differentiable होना चाहिए from open interval a to b और अगर f of a equal to f of b एक condition आ गई तो मैं वहाँ पर आपको slope हो equalize कर सकता हूं 0 and this is all about the rolls theorem this is all about the rolls theorem हम ऐसा भी बता सकते अगर एक करो हमने उपर से ले लिया यहाँ पर होगा a, यहाँ पर होगा b और यह तो equalize हो जाएगा continuous है, differentiable है तो यहाँ का जो f dash c मिल जाएगा मुझे, ओ क्या होगा आपका slope of tangent and then f dash c f dash c equal to 0 तो यहाँ पर आपको यह terms और यह terms से दोनों क्या मिलने चाहिए same मिलने चाहिए, मतलब f of a equal to f of b होना चाहिए तो इस function को, इस theorem को हम बोलते rolls theorem इस theorem को बोलते rolls theorem, तो rolls theorem की तीन conditions है, first continuous होना चाहिए, in the close interval a to b, differentiable होना चाहिए in open interval a to b और f of a equal to f of b अगर हो गया तो हम ओ जो slope हमें मिलने वाला है कहां पे slope मिलेगा हमें at c belongs to a to b वो slope क्या होगा, that is equal to 0, यह हमारा rolls theorem है हम इसके उपर problems लेंगे फिर definitely आपको ही समझ में आएगा उसके बाद, मैं भी compare करना हूँ आपका LMUT theorem with the rolls theorem, यह तो देखो, आप मैंने यहाप लिका हो, if f of x is real valued function of real variable such that यहाँ पे भी same लिकाए होने, if f of x is real valued of the function of real variable such that, first condition f of x is continuous, yes it is continuous, closed b, closed b मतलब first condition, same है, उसके बाद f of x is differentiable, a to b yes, यह भी condition, same है यहाँ पे, third condition satisfied होने की ज़रोत नहीं है, this is the advantages of the LMUT theorem हमें यहाँ पे शिर्फ दो यह condition satisfied करने का है, first continuous और differentiable, यहाँ पे continuous differentiable equal, continuous differentiation equal, यह तीम condition verify करने का है, this become the disadvantages for the rolls theorem, और यह disadvantages, remove काउन कर रहा है LMUT theorem कर रहा है, उसके बाद, अगर यह दो condition satisfied होरे है, तो LMUT theorem क्या बोलता है yes, there exists one constant c, such that c belongs to the a to b, such that this f does c equal to f of b minus f of a, that is equal to b minus a मतलब यहाँ पे जो equal हम condition condition बोल रहे न, वो condition हर टाइम होने की जरुवत ने, क्योंकि हर एक function में वह condition आ सकती है ऐसा नहीं है, this theorem is applicable to 1d, f of a equal to f of b उसी condition को मतलब i.c. set मिल जाएगी, तब यह theorem applicable होगा, यह theorem, इसका जो drawback है, वो remove करता है क्योंकि third condition आपे verify नहीं होगी, यहाँ पे सिर्फ f dash equal to वहाँ पे 0 होता, यहाँ पे f dash equal to f of b minus f of a divided by b minus a, एक condition हमें मिल जाएगी, तो इससे भी हम बता सकते, तो यह अगर geometry आपे हमने define की, तो यह अगर suppose यह हो जाएगा आपका a, तो यहाँ पे point मिल रहा है आपको, यह क्या मिलेगा a f of a और यहाँ पे जो आपको b मिल रहा है f of a f of b, f of sorry, f of this is the a point and this is the b point b f of b, और यहाँ पे हम एक c point मिलेगा, अगर इसका हमने tangent draw किया, तो हमे point a f of a, b f of b क्योंकि f of b minus f of a, b minus a हम यह point point find करें तो इसका parallel में, वो कोई, वो line हमें मिल जाएगी, और यह आपका रहेगा line, f of b minus f of a, that is y2 minus y1 upon x2 minus x1, यह रहेगा आपका line का equation रहेगा, समझना है तो हमें यह line का equation यहाँ पे मिल रहा है, using this geometry so this is the theoretical concept of the rolls theorem and the elementary theorem बहुत ही simple है, rolls theorem function क्या बोलता है, function तो real value function है, किसमें real variables में, real variables में लेकिन वहाँ पे f of x continuous रहना चाहिए, close interval में differentiable होना चाहिए, open interval में और फिर f of a equal to f of b तीन condition अगर satisfied हो गई तो वहाँ पे a constant exist होगा c that belongs to the a to b उस constant में, हम f dash c equal to 0 वहाँ पे define कर सकते and this f dash c is nothing but the slope of that tangent at particular point to the curve, उसके बाद elementary theorem क्या बोलता है, elementary theorem वहाँ पे बोल रहा है जैसा rolls theorem वहाँ पे बोल रहा है, वहाँ पे बोल रहा है लेकिन हम पे थोड़ा चेंजे से पहला तो बोल रहा है कि y is equal to f of x it is continuous in the close interval y is equal to f of x is differential in the open interval a to b, उसके बाद यहाँ पे बोल रहा है जैसा बाद, उस statement ऐसा दे रहा है कि there exist one constant c that belongs to the a to b such that f dash c equal to f of b minus f of a upon b minus a this condition is used by the elementary theorem मतला यहाँ पे तीन हमें condition verify करने का और इसमें बोल रहाँ करने का है और हमें intermediate वोल रहाँ करने का है so this is the introduction and geometrical interpretation for the rolls theorem and the elementary theorem I hope that you understood very very clearly all the concept regarding the rolls theorem and the elementary theorem अपने क्लेर किया होगा definitely rolls theorem or elementary theorem the concept or theoretical concept and the geometrical interpretation getting so after this now we will start the numerical based on first we will start the rolls theorem and then we start the elementary theorems तो नहों आपके screen के सामने दो problems यहां पे है Check whether the condition of rolls theorems are satisfied by the following equation The first problem f of x is equal to 2x cube minus 5x square plus 3x minus 2 x belongs to 0 to 3 by 2 close interval और f of x is equal to x square minus 2x plus 3 x belongs to 1,4 close interval तो थोड़ा प्रिमाइन कीजिए कि आपके steps क्या क्या होना चाहिए rolls theorem में यहापे मैं shots में लिखता हूँ आपको तो first is it is the continuous second is differentiation और differentiable और third जो आपका f of y is equal to kya होना चाहिए f of b this is the rolls theorem अभी हम स्रीप rolls theorem की पर concentration कर रहे है we have studied the theory regarding the LMUT लेकिन अभी हम स्रीप rolls theorem पहले export करेंगे और फिर LMUT theorem के लिए मुह हो जाएंगे तो आपको check करने का कि condition of rolls theorem satisfied हो रही का नहीं हो रहे तो मैं by of x is equal to 2 x cube minus 5 x square plus 3 x minus 2 एक condition ले रहा हूं मैं अभी अभी यहां पर condition लेने के बाद मुझे क्या चाहिए यह function continuous है क्या नहीं ओर define करने को आना चाहिए आपने 11 में देखा होगा अगर function trigonometric है exponential है inverse function है या polynomial function है तो वहाँ पर condition क्या क्या होनी चाहिए continuity की वहाँ पर हमने study किया है आप वहाँ पर मेरा session भी देख सकते video भी देख सकते just by observing the function this function, which function, categorizing the function और उस functions हम continuity कहाँ पर define कर सकते तो अभी आपको यह function देखिए मुझे इतना तो समझ में आई यह function क्वाँ सा है तो उसा है polynomial and the polynomial function is continuous everywhere means what the f of x is f of x is continuous everywhere polynomial function है मतलब क्या है वो continuous है everywhere is continuous और everywhere मतलब वो close interval होगा जो given है 0 to 3 by 2 0 to 3 by 2 क्योंकि हर एक पॉइंट पर क्या होगा continuous function होगा अगर यह continuous function है मतलब वो differentiation भी होगा function is differentiable भी होगा लेकिन कहाँ पर होगा वो exactly क्योंकि इसका interval close interval interval close interval 0 to 3 by 2 हो रहा है तो यह open में होगा 0 to 3 by 2 मतलब continuous function है मतलब obviously it is a differentiable function क्योंकि we know the relation between the continuity and differentiation to find the third condition that is f of a and f of e तो आपको पता है interval to b आपको कितना a to b that is equal to 0 to 3 by 2 0 to 3 by 2 मतलब a की value क्या मिल गे मुझे 0 और b की value क्या मिल गे मुझे 3 by 2 a की value 0 मिल गे b की value 3 by 2 मिल गे तो I will find f of a now f of a that is equal to f of 0 और मैं a value इस function में put up करता हू यह function आपको दिख रहा है मैं यहां पे bracket करना हूँ तो इस function में मुझे value put up करनेगे x as a 0 तो यह वाग जाएगा 0 0 0 minus 2 that is equal to minus 2 so f of a मुझे मिल गे minus 2 next I will find f of b f of b f of b मतलब f of 3 by 2 तो आपको यह calculation करना पडेगा 2 into 3 by 2 cubed minus 5 3 by 2 square plus 3 into 3 by 2 minus 2 calculation कीजिए और मैं जो बताए इसका calculation कितना आता है so I will do the one minutes actually problems आपका textbook में यहापे plus है so I will consider this also as a plus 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 so यहापे होगा यह plus और यह plus make this correction in your textbook this is the value of the plus 2 so इसकी value की आएगे so let us try to solve this 2 into 3 cube it becomes 27 upon 8 minus 5 into 3 9 upon 4 plus 9 upon 2 minus 2 तो मैं इस स्वाल करता हूँ अभी यह हो जाएगा 54 upon 8 minus 45 upon 4 plus 9 upon 2 minus 2 तो यह स्वाल करेंगा आप अपनी basic जैसे आपका concept के उस basic किन उसार calculation कीजिए मैं यह मेरा basic calculation कर रहा हूँ यहाँ पे so it is 54 upon 4 okay तो यह तो हो जाएगा 27 27 upon 4 27 upon 4 मतलब यहाँ पे यह direct के हम यहाँ पे it is 4 मतलब यह क्या होगा 27 upon 4 minus 45 upon 4 plus 9 upon 2 minus 2 तो 27 minus 45 यह हो जाएगा 27 minus 45 तो यह 18 minus 18 minus 18 upon 4 plus minus 18 upon 4 plus 9 upon 2 minus 2 तो यह हो जाएगा 9 upon 2 this is not minus it is plus so minus यह मिल रहा है मुझे minus 9 by 2 plus 9 by 2 plus 2 तो यह cancel हो जाएगा और यह मिल रहा है 2 तो f of b मुझे मिल रहा है 2 तो यहापे f of b 2 है और f of a 2 है तो I can say f of a equal to what f of b and that is equal to 2 मतलब third condition भी यहापे क्या हो रहा है satisfied हो है इसका मतलब क्या हो रहा है the rolls theorem the rolls theorem is satisfied the rolls theorem is satisfied getting बहुत ही simple है हमें स्रीफ तीन condition verify कर लेगे continuous, difference here continuous polynomial रहेगा तो continuous है continuous है मतलब हो difference है बहुत है दो condition को तो हो जाएगी problem है regarding the third condition third condition हमें calculation सी verify करने का है और उसके बाद अगर यह third condition equal आती है तो हम बोल सकते है कि rolls theorem वहाँ पर क्या हो रहा है satisfied हो रहा है so these are the three important conditions and this is the problem first problem we have solved please note on this तो second problem अभी स्ट्राइ करें गया हम I think second bit rough हो यह problem so this is the second problem so I will take f of x is equal to x square minus 2x plus 3 यह देख किये मैं बता सकता हूँ function कुम सा है polynomial function है मतलब function f of x is polynomial function polynomial function therefore therefore f of x is continuous f of x is continuous in 1 to 4 given interval continuous से मतलब f of x से क्या है differentiable भी रहेगा differential भी रहेगा differentiable लेकिन वो क्या किस interval में रहेगा open interval में 1 to 4 उसके बाद मुझे third condition अभी verify करने के तो अभी मुझे interval है 1 to 4 मतलब a हो जाएगा a to b तो a की value आएगी 1 और b की value आएगी 4 तो f of a f of a मतलब f of 1 मतलब मैं भी यहां पर bracket कर रहा हूँ इसमें मुझे x is equal to 1 put up करने गा है so 1 minus 2 into 1 plus 3 so it is 1 minus 2 it is minus 1 plus 3 तो यह हो जाएगा 2 तो मुझे first equation मिल रहा है फिर f of b so it is f of 4 4 so it is 4 square minus 2 into 4 plus 3 तो यह हो जाएगा 16 minus 8 plus 3 I think it is 8 plus 3 11 तो यह से मैं आपर बोल सकता हूँ f of b is not equal to f of a मतलब third condition आपर verify नहीं हो रहे third condition आपर नहीं हो रहे मतलब rolls theorem is is not satisfied is not satisfied getting तो यहां पर f of a equal to f of b नहीं हो रहा है मतलब दो अगर condition satisfied रहे हो लेकिन तो satisfied the rolls theorem तीन condition हमें satisfied होनी ही चाहिए तभी हम बोल सकते हैं कि हमारा rolls theorem आपर satisfied हो रहा है so please note down this and I hope that you understood now what is the rolls theorem पू लुए हो अले बड़स्टी आप fian पूप़ खाएब ma अभी आपके सामने next problem है verify the rolls theorem for the following function f of x is equal to x square minus 4x plus 10 and x belongs to 0 to the 4 close interval है तो अभी हम solve करेंगे problems और हम c की value भी इस problem में find करेंगे let us try to find the value of c also whether your rolls theorems are satisfying or not तो यहाँ पर आप देख सकते f of x तो आपको मालूम है x square minus 4x plus 10 तो आपकी first condition क्या होगी f of x मैं यहाँ पर देख के बता सकतो f of x कौन सा function है it is the polynomial function yes it is the polynomial function polynomial function है इसका मतलब f of x is continuous everywhere f of x is continuous everywhere मुझे everywhere नी चाहिए मुझे सिर्फ इस interval में चाहिए continuous in 0 to 4 second condition yes it is polynomial function है और यहाँ पर हम देख की भी बता सकती है हम इसका difference निकाल सकते so f of x is is differentiable function differentiable function in लेकिन वो interval होगा open interval 0 to 4 third condition मुझे verify करना है f of a equal to f of b f of a मतलब अभी मुझे interval तो मिल गा है 0 to 4 that is equal to a to b मतलब a क्या होगा यहाँ पर a क्या होगा 0 और b क्या होगा 4 a 0 होगा और b क्या होगा 4 होगा तो मुझे f of a find करने का है मतलब f of 0 find करने का है so यह जो bracket से मैं यहाँ पर function लिख रहा हूँ इसमें value put up करो x is equal to 0 0 minus 0 plus 10 a होगा 10 yes f of b मैं put up कर रहा हूँ f of 4 होगा और यहाँ पर देखेंगे हम 4 square minus 4 into 4 plus 10 60 minus 16 cancel हो जाएगा तो यह 10 तो इस equation से हम बता सकते f of a equal to f of b तो यह third condition is also satisfied मतलब यहाँ से हमें क्या हो रहा है rolls theorem is rolls theorem is satisfied yes हमें satisfied हो रहा है तो अभी हम क्या करेंगे हमें पता है rolls theorem क्या होता है अगर 3 condition यहाँ पर satisfied होगे तो हमें intermediate c constant है काईसा रहेगा in that case f dash c equal to क्या होगा 0 होगा तो to find this c value और c भी हम verify करेंगे कि वो enter हो वो c किस में होना चाहिए a to b में होना चाहिए उसी में lies है क्यानी ओ भी हम verify करेंगे अभी देखेंगे हम f dash c मुझे find करने का है 3 condition तो satisfied हुए 10 constant है 10 काई 0 हो जाएगा difference है मुझे चाहिए क्या अगर यहाँ पर रोल सेर्म 3 condition satisfied होती है मतलब f dash c equal to क्या होगा 0 तो यहाँ पर x की value अगर मैं c put up कर रहा हूँ यहाँ तो क्या होगा f dash c 2 into c minus 4 equal to 0 so it is 2 c minus 4 equal to 0 so c equal to 2 आप देख सकते हो c जो है हमारा किस में चाहिए a to b a to b मतलब 0 to 4 0, 1, 2, 3, 4 यह ऐसा इंटर्वल रहेगा तो 2 intermediate रहेगा that means again we can say this c equal to 2 and that is belongs to the 0 to 4 0 to 4 in the close interval means the rolls theorem again it is satisfied rolls theorem is satisfied तो इस तरह हमें problem solve करने का है rolls theorem के ओपर please note down this तो इतने problem रहने के बाद definitely सभी student को rolls theorem क्या है और हम problem इसके उपर कैसे solve कर सकते इसकी idea आज आयो होगी कल जो है हम rolls theorem की उपर और problem लेंगे और उसके बाद LMET मतलब जो lagrange mean value theorem है इसके उपर problem लेंगे so that definitely आपके तीन marks यहाँ पर confirm होने वाले board point of view और JEE और CET PCM उसमें एक एक question normally expected है आने की chances से तो यह भी हम clear करके लेंगे तो definitely you like this session अगर आपको यह session समझ में आ गया है पूरा तो यहाँ पर आपको क्या करने का है hit the like button और अभी तक अगर चैनल अपने subscribe नहीं के तो definitely you can subscribe the channel to get the updated information on these channels what is going on these channels and what is the new update regarding the NEET, JEE and CET so friends definitely आपको यह पूरा समझ में आया होगा rolls theorem और lagrange theorem तो कल के session में और हम इसके बारे में जानकारी करके लेंगे so that we will complete the third application first हमने geometry study किया उसके बाद हमने study किया है approximation और third जो अप्लिकेशन और derivatives का वह क्या है आपका low rolls theorem and lagrange mean value theorem that is elementary theorem तो यह तीन application हमारे कल के session में conclude हो जाएंगे तो practice किजिए हरे problem जितने हम problem यहां पर ले रहे फिर से एक बार practice किजिए calculation कुछ problem आ रहा है क्या कुछ कहां पर गडबड हो रहे क्या कुछ समझ में नहीं आ रहा है क्या कुछ concept बाकी रहे गया क्या तो पूरा clear किजिए और हमारा जो class का notes का जो app है so please go through that every and each problem we solve in that app तो वहाँ पर एक एक problem लेके और practice किजिए और textbook का आपका जो straight board का pattern है उसी pattern से हमने वहाँ पर notes वहाँ पर already upload कर चुके हमने तो आप वहाँ पर जाए notes वहाँ पर open किजिए और एक एक problem फिर से practice किजिए getting? तो I hope that you understood this roles theorems and LMET theorems, LMET just theoretical we have completed, tomorrow we are going to take the numerical based on the LMET और कुछ और theorems, कुछ और problems लेंगे based on the roles theorem, तो definitely hit के hit किजिए आपको session अगर like हुआ है और कल मिलेंगे इसी time पर with new problems and examples thank you